विंबलडन टेनिस 2024। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करेंगे विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप 2024 के बारे में। और यह जो है विंबलडन, वह ग्रैंड स्लैम के अंतर्गत में खेला जाने वाला टेनिस टूर्नामेंट है, जो कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन ओपन, अमेरिकी ओपन और फ्रेंच ओपन के बाद में यह विंबलडन खेला जाता है। तो यहाँ पर हम लोग इसी चीज़ को बात करेंगे और यहाँ से जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको भी हम लोग देखेंगे। साथ साथ यहाँ पर विनर कौन बने हैं, साथ साथ कौन RUNNER UP रहे हैं, उन सारी चीज़ों को भी देखेंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। तो यह विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप 2024 कहाँ खेला गया और कब से खेला गया? तो यह लंदन यूके में खेला गया और यह जून 2024 से लेकर के 14 जुलाई 2024 तक खेला गया, यानी कि 24 जून 2024 से लेकर के यह 14 जुलाई 2024 तक खेला गया और यह लंदन यूनाइटेड किंगडम में खेला गया। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं यहाँ पे मेन सिंगल्स में जो विनर रहे हैं और RUNNER UP रहे हैं उनके बारे में, क्योंकि यहाँ पर हम लोग सीधे सीधे यही सबको देखेंगे और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। मेन सिंगल्स साथ साथ वोमेन सिंगल्स, यही सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पर मेंस सिंगल में जो विनर बने हैं वह है कार्लोस अल्काराज, जो कि स्पेन के खिलाड़ी हैं। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, कार्लोस अल्काराज विनर यानी कि विजेता बन चुके हैं। साथ साथ RUNNER UP जो रहे वह है नोवाक जोकोविच, जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं। तो कार्लोस अल्काराज ने नोवाक जोकोविच को हरा करके विंबलडन टेनिस 2024 का जो है खिताब अपने नाम कर लिया है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे, कार्लोस अल्काराज ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेन सिंगल्स और वोमेन सिंगल्स यही सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे बात करते हैं वोमेन सिंगल्स में क्या हुआ है। तो वोमेन सिंगल्स की बात करते हैं महिला एकल में, तो विनर जो रही हुआ है बारबारा क्रेजिकोवा, जो कि चेक रिपब्लिक की खिलाड़ी हैं, बारबारा क्रेजिकोवा। इन्होंने किनको हराया है? तो इन्होंने हराया जैस्मिन पाओलिनी को, जो कि इटली के खिलाड़ी हैं। तो जैस्मिन पाओलिनी जो है वह RUNNER UP रही और विनर रही जो बारबारा क्रेजिकोवा, तो इन्होंने विनर बन गई है महिला एकल की। अब बात करते हैं आगे में मेंस डबल में कौन विनर बने हैं। मेंस डबल यानी कि पुरुष युगल में कौन विनर बने हैं? तो यहाँ पे बना है हैरी हेलियोवारा, जो कि फिनलैंड के खिलाड़ी हैं, हैरी हेलियोवारा और हेनरी पैटन यूके, इन दोनों की जो जोड़ी है इन्होंने ही यह मेंस यू जो है मेंस डबल का खिताब को जीत लिया है, यानी विनर रहे हैं हैरी हेलियोवारा और हेनरी पैटन। तो ये आप लोग नाम को याद रखेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर वुमेन्स डबल की, यानी कि महिला युगल में कौन विनर बने हैं। तो यहाँ पे विनर बनी हुआ कैटरीना सिनियाकोवा, जो कि चेक, चेक रिपब्लिक की खिलाड़ी हैं, और टेलर टाउनसेंड जो कि अमेरिका के खिलाड़ी हैं। तो इनकी जो जोड़ी है, इनकी जोड़ी महिला युगल के खिताब को जीत चुके हैं, यानी कि विनर बन गए हैं। तो कैटरीना सिनियाकोवा चेक रिपब्लिक की खिलाड़ी हैं और टेलर टाउनसेंड अमेरिका खिलाड़ी हैं, तो इनकी जोड़ी ने वोमेन्स डबल का खिताब जीत लिया है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे मिक्स डबल की बात करते हैं यहाँ पर। तो मिक्स डबल यानी कि मिश्रित युगल में कौन विजेता बने हैं? तो विनर बने हैं जैन जेलेंस्की, पोलैंड के खिलाड़ी हैं, और सु वेई हैस जो कि चीनी ताइपे के खिलाड़ी हैं। तो ये मेल है और ये वोमेन है। तो ये अभी आप लोग ध्यान रखेंगे मिक्स डबल में जो होता है वह मेन प्लस वोमेन के साथ में मिल करके खेला जाता है अगली टीम के साथ में। तो यहाँ पे जो है जैन जेलेंस्की पोलैंड के खिलाड़ी हैं और सु वेई हैस जो कि चीनी ताइपे के खिलाड़ी हैं। तो इन दोनों की जोड़ी ने मिश्रित युगल का खिताब को जीत लिया। तो विंबलडन का खिताब इन दोनों ने जीत लिया है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वह है कि मेन सिंगल्स के विनर कौन बने हैं और वोमेन सिंगल के विनर कौन बने हैं। तो इन दोनों नामों का आप लोगों को ध्यान रखना है। वी वी आई जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो विनर जो है वो कार्लोस अल्काराज है जो कि स्पेन खिलाड़ी हैं, और वोमेन सिंगल में अगर बात करते हैं तो वह है बारबरा क्रेजिकोवा जो कि चेक रिपब्लिक के खिलाड़ी हैं। अब दोस्तों बात करते हैं थोड़ी सी इसके बारे में जानकारी कि ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट में विंबलडन ही एकमात्र टूर्नामेंट है जो ग्रास कोर्ट में खेला जाता है। तो ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे कि ग्रास कोर्ट में सिर्फ और सिर्फ विंबलडन ही खेला जाता है, बाद बाकी जो होता है वो लोग हार्ड कोर्ट में खेला जाता है। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, ग्रास कोर्ट में खेला जाने वाला जो है एकमात्र ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है वह है विंबलडन। तो ये आप लोग याद रखेंगे। तो यहाँ पे जो चीज़ें थी जहाँ से क्वेश्चन पूछने की संभावना थी वो मैंने आप लोगों को बता दिया। तो विंबलडन टेनिस 2024 का winner, runner up, men singles और वोमेन सिंगल्स में जो जी जो हैं उनके बारे में मैंने बता दिया।